Om shanti. आज 17 नवंबर 2021, आज बहुत सुंदर शुरुआत करते हैं बाबा। बाबा कहते बच्चे तुम मुझे याद करने के लिए कोई घंटे आदि बजाने की कोई दरकार नहीं। तो भक्ति से हमारा ये संस्कार बनाया हुआ है, हम कोई भी मंदिर में जाते हैं तो पहले कुछ करे या ना करे तो घंटा को ज़रूर हम बजाते हैं। तो हमारा ये समझ में था जो मंदिर में जो देवी देवता हैं तो उनको हमें जगाना है, नहीं तो आस-पास वालों को हमें जगाना है। तो बाबा कहते बच्चे ये तुम्हारा भ्रम है, मैं रहता हूँ परमधाम में, तुम इधर रहते हो, तो इसीलिए तुम्हें ट्यूनिंग करना है, फ्रीक्वेंसी मिलाना है, नहीं तो कोई घंटा बजाना है। घंटा बजा कर के कोई मैं बच्चों को जगाने नहीं आया हो, मेरा तो काम ही अलग है, मेरा तो कर्तव्य ही अलग है। बाबा कहते हैं तुम अभी मेरी समान बनो, अर्थात तुम मेरी समान प्रेम का सागर बनोगे तो तुम्हारा सब काम सिद्ध हो जाएगा। प्यार से सभी काम बहुत सिद्ध होते हैं, क्रोध से काम बिगड़ता है बच्चे, बनता नहीं। इसीलिए जोर से बोलना, आंख दिखाना, गर्म होना, इससे काम सिद्ध नहीं होते। जो हमारा गलत फहमियाँ बहुत समय से चलते आया है, हम व्यापारों में देखते हैं, घर गृहस्थी में देखते हैं, तो बच्चों को डांटना, तो ये बीबी को डांटना, तो सभी को डांटने से हम समझते हैं, आग दिखाने से समझते हैं हमारा काम बन बनेगा। लेकिन बाबा आज हमारे ये भ्रम दूर करने के लिए आया है बच्चे, ये आग दिखाने से, गर्म होने से काम बिगाड़ता है, बनता नहीं। इसीलिए सभी का साथ हमें ये जो बाबा का शिक्षा है, हमें प्यार से चलना है, प्यार से बोलना है, आचरण हमारा ये ब्रह्मा का बनाना है। बाबा हमें सावधान भी कर रहे हैं बच्चे, विकार का दान करके कभी वापिस नहीं लेना। ये जो पांच विकार है तुम्हें, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, तो ये दे दान तो छोटे ग्रहण, मुख से तुम्हें शुभ बोलना है, बहुत मीठा तुम्हें बनना है। ये बाबा का बहुत बड़ा हमें तो ये अभी शिक्षा हमें देते हैं, तो ये इंस्ट्रक्शन समझ करके हमें ये बहुत बहुत सावधानी से अपने जीवन को संभालना है, पालन करना है। बाबा कहते हैं मैं आकर मनुष्य को कुंभकर्ण की अज्ञान नींद से जगाता हूँ, परंतु घंटे आदि से नहीं। ये जो ये भक्तों का ये बनाया हुआ रस्म रिवाज है। बाबा आया है हम सब ब्राह्मण बच्चों को पतित से पावन बना करके पावन दुनिया अर्थात स्वर्ग में ले चलने के लिए बाबा का ये महत्वपूर्ण कर्मों को हमें बहुत सम्मान देना है, रिगार्ड देना है। बाबा कहते हैं अब तुमको सतप्रधान बनना है बच्चे, इसीलिए मुझे याद करो और कोई कठिन काम तुम्हें मैं नहीं देता हो। सो भी अजोपा है, अजोपा याद, अजोपा जप नहीं। भक्ति में तो हम अजोपा माला लेकर के तो ये मंत्र जपते आया है। तो ये ब्रह्मा का बाबा का भी अनुभव है। भक्ति में कितना जप के लिए गुरु का कितना आदेश प्राप्त हुआ, लेकिन जब से ज्ञान मिला हुआ है तो अव्यभिचारी तो ये भक्ति अर्थात बाबा का याद हमें अजोपा होना चाहिए। इसका उदाहरण देते हुए बाबा कहते हैं, कन्या की जब शादी होती है तो सगाई होता है ना, तो शादी का पहले सगाई होती है, तो कन्या क्या अपने पति को क्या जप करती है, नाम जप करती है? नहीं ना। फिर एक दो को याद करते रहते हैं। सगाई हुआ, सगाई हुआ एक दूसरों का, तो एक दूसरों को बैठ बैठ करके याद करने लगते हैं, तो भविष्य चिंतन में खोए हुए रहते हैं। सामने से कोई आते भी जाते हैं, आते भी हैं जाते भी हैं, उनको पता नहीं पड़ता। ट्रेन में बैठे रहते हैं तो इतना भीड़ भाड़ में वो खोए जाते हैं। तो बाबा समझाते हैं, तो ये अगर पॉसिबल है मनुष्य मनुष्य में, तो भगवान का साथ क्यों नहीं। तुम सब हो मेरी पत्नियां। बाबा कहते तुम सीताएं हो, पार्वतियां हो, मेरे पत्नियां हो, सजनी हो। यो शिव बाबा का, शिव बाबा हम सब का पति है ना, और शिव बाबा हमारा पति है और हम सब उनका पत्नियां हैं, सजनी है। तुम्हारी सगाई हुई है परमात्मा के साथ। ये बहुत गुड फीलिंग करने का है, बहुत गुड फीलिंग करने का है। हमें तो दिल गदगद होना चाहिए, खुशी से हमारा रोंगट खड़ा होना जाना चाहिए। सगाई जब हो गई तो बस याद बुद्धि में बैठ गया और कुछ नहीं, एक बाबा दूसरा ना कोई, और कुछ नहीं, और कोई मनुष्य का पीछे हमें दौड़ना नहीं, कोई मैं मन मत में हमें कोई मजना नहीं है। खातिरी हो गई तो हमने सगाई कर ली, तो बाबा को हमें कभी भूलना नहीं चाहिए। ये गांठ बांधना चाहिए। बार बार बाबा हमें समझाते हैं, बच्चे ये गांठ बांध लो तो मुझे कभी भूलना ही नहीं चाहिए। अब हमको घर ले जाने के लिए बाबा आया है। बाबा सुंदर स्मृति देते हैं, बाप को ही सब कहते हैं ना, हमको दुख से छुड़ा करके मुक्त करो, ऐसे चैन की दुनिया में ले चलो जहाँ कोई दुख का कोई चिन्ह ना हो। तो बाप आया है हमको ले चलने के लिए, तो उनका भी तो एक प्रोसेस होगा ना। तो बाबा क्या करेंगे, अब ये शरीर को ये तो दुनिया में एक खाल उतार करके तो बाबा हम आत्माओं को ले जाएंगे। तो सुनने में तो हमें बहुत दुख लगता है, लेकिन यही हकीकत है, बाबा महाकाल है। सन्यासी लोग सिर्फ ब्रह्म को याद करते हैं। अब बाबा कहते हैं ब्रह्म तो घर है, घर और घर का मालिक तो एक नहीं है। वो तो घर को याद करेंगे और हम घर का मालिक बाबा को याद करेंगे। तो हमें कितना ना खुशी होना चाहिए। हमें घर को भी तो मालूम है, घर का मालिक को भी मालूम है। इसीलिए हम सन्यासी सन्यासियों को बाबा कहते हैं वो तो रजो प्रधान है, तुम्हारा बुद्धि अभी सतो प्रधान बन गया। सिर्फ घर को याद करेंगे तो हम भी सन्यासी जैसे हो जाएंगे। ब्रह्म तो भगवान नहीं है ना, ब्रह्म तो रहने का स्थान है। तो हमको याद करना है शिव बाबा को और परम धाम को, दोनों को। परम धाम में शिव बाबा को हमें याद करना है और ब्रह्मा तन में शिव बाबा को हमें याद करना है। बाबा हमें ठिकाना दिया हुआ है, तो ब्रह्मा तो ब्रह्मा बाबा शिव बाबा को याद करना थ्रू ब्रह्मा बाबा। बाबा अपना परिचय देते हुए कहा, बच्चे मैं तो बिंदी रूप हो, मैं सरसे के दाना मिसल हो। खसखस का दाना भी छोटा होता है ना, तो परमात्मा भी ऐसा बिंदी है। तो ये आसमान में देखो तो तारा जैसे चमकता है, ऐसा मैं भी चमकता हुआ एक बिंदी ही हूँ। उनको देखा भी नहीं जा सकता, दिव्य दृष्टि से उनको तो जाना जा सकता है, देखा जा सकता है। तो ये बहुत हमारा मेंटल लेवल को बहुत हाई फ्रिक्वेंसी में ले जाना चाहिए, ट्यूनिंग को हमें बढ़ाना चाहिए। बिल्कुल छोटा स्टार मिसल है, मैं भी आत्मा बिंदी हूँ, बाबा भी बिंदु है, आसमान का सितारा है। गीता में दिखाया है अखंड ज्योति का साक्षात्कार हुआ अर्जुन को, गीता में लिखा हुआ है अर्जुन को बहुत तेजमय साक्षात्कार हुआ। तो वास्तव में भगवान ऐसा है, तो भगवान का सामने जाने से हम जल जाएंगे, तो ऐसा तो कभी भी नहीं होता है। भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग में देखो रात दिन का फर्क है। अब बाबा आकर हम ब्राह्मणों को अपना असली रूप बताते हैं, बच्चे तुम जैसे हो मैं भी ऐसा ही हो। गुणों का अंतर है, आत्मा और परमात्मा का कोई वास्तव में कोई रूपों में और आकार में कोई अंतर नहीं, लेकिन गुणों में अंतर है। मैं परम हूँ, मैं परमात्मा हूँ। तो ये बात बाबा हमें बहुत स्पेशल समझाते हैं। और कोई तुम्हें मेहनत नहीं करना, सिर्फ मुझे याद करो। बाबा कहते हैं तो बगैर करी तुम विश्व के मालिक बनते हो। दुनिया में ऐसा करी, ऐसा कोई तो क्षेत्र नहीं है जो बिना करी कोई तो राजा बन सकता है, कोई अमीर बन सकता है। तो मम्मा देखो बिना करी आई और विश्व के महारानी बन गई। तो यह साधारण थी ना, एकदम गरीब घर के बिना करी खर्चे देखो क्या बनते हैं। मम्मा फिर सर्विस बहुत करती थी, बहुत सर्विस करती थी, तो जाकर औरों को समझाती थी कि बाबा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे और तुम सतप्रधान बन जाएंगे। तो मामा का ये बहुत एक्टिविटी बहुत परफेक्ट थी, तो इसीलिए मम्मा नंबर वन में गई। तो इसीलिए पहले लक्ष्मी बाद में नारायण कहते हैं, तो इसीलिए मम्मा नंबर वन में गई। तो साइलेंस के, साइलेंस में रहो बिना तो कोरी खर्चा विश्व की बादशाही कैसे लेनी है, बाबा कहते हैं। तो जब हम मम्मा को फॉलो करेंगे, मम्मा को फॉलो करेंगे तब पता चलेगा। तो हमें हर कदम में मम्मा को फॉलो करना है। मम्मा को फॉलो करेंगे तो हम तो ये हम अपने को बहुत छोटा नहीं महसूस करेंगे। हमारा पास तन है, धन है, मन है, तो धन नहीं तो क्या हुआ, तन भी तो है ना और मन भी तो है ना। तो मम्मा तो ये तन और मन दे करके नंबर वन में गई, तो मम्मा को हमें जोरदार फॉलो करना है। तो आज का वरदान है नॉलेज की लाइट द्वारा पुरुषार्थ के मार्ग को सहज और स्पष्ट करने वाले फरिश्ता रूप भव। बाबा बहुत सुंदर वरदान देते हैं। नॉलेज जैसा एक लाइट है, नॉलेज लाइट जैसा है, तो वो क्या करते हैं जैसे तो पुरुषार्थ का मार्ग को सहज और स्पष्ट करता है। तो इसीलिए बाबा कहते हैं फरिश्ता बनो, फरिश्ता बनो। तो फरिश्ता बनने से आपका प्रकाश, आपका लाइट तो आपका पुरुषार्थ का मार्ग को बहुत स्पष्ट करेगा। तो मार्ग पर चलने से आप मंजिल तक पहुंच जाएंगे। तो आज का स्लोगन है व्यर्थ बोलना अर्थात अनेकों को डिस्टर्ब करना, क्योंकि ये जीवन अमूल्य है। अमूल्य जीवन में तो सभी को सम्मान करना है, सभी का समय को भी सम्मान करना है। तो इसीलिए कोई व्यर्थ बोल बोल करके तो किसी का टाइम वेस्ट नहीं करना, उसको मन खराब नहीं करना, मन का कोई डिस्टर्ब नहीं करना। अच्छा, Om shanti.